नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
तापमापी, जैसा कि इसके नाम से ही समझ में आ रहा है, ये ताप को मापता है, यानी कि जो तापमापी है ये ताप को मापने का एक यंत्र होता है। चलिए अब हम तापमापी के भिन्न-भिन्न स्केल देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे तीन स्केल, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से इसे विभाजित कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम पहली बात करेंगे जल का जमना, तथा एक बिंदु आएगा जब हम बात करेंगे जल का गलना, ठीक है। तो मान लीजिए ये वाला जो स्केल है इसे हम कहेंगे फ़ारेनहाइट, तथा इस स्केल को कहेंगे सेल्सियस। आपने सुना भी होगा सेल्सियस तो, है ना। चलिए ठीक है। और जो तीसरा स्केल है इसे हम कहेंगे, क्या कहेंगे, केल्विन, ठीक है, जो क्या होती है, ताप की एसआई यूनिट भी होती है। क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए जब हम फ़ारेनहाइट की बात करते हैं तो जल, यदि हम कहें कि फ़ारेनहाइट, कितने फ़ारेनहाइट पर जल जम जाता है, तो ये हो जाएगा 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। फ़ारेनहाइट को हम एफ से प्रदर्शित करते हैं। और वहीं यदि मैं बात करूं सेल्सियस की, तो कितने सेल्सियस पर जल जम जाता है, तो हम सभी जानते हैं ये तो 0 डिग्री सेल्सियस पर। वहीं यदि हम बात करें केल्विन की, तो यहां पर आ जाएगा 273.15 केल्विन।
ठीक है, यानी कि अलग अलग स्केल पर जो जल का जमना है वो क्या हो जाएगा? अलग अलग मान हो जाएगा। चलो अब बात करते हैं जल के गलने की। तो फ़ारेनहाइट स्केल पर जो जल है वो कब गलेगा? जब जो ताप है वो 212 यानी 212 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा। वहीं सेल्सियस पर जो जल है वो 100 डिग्री सेल्सियस पर गलता है। और केल्विन की यदि मैं बात करूं तो ये 373.15 केल्विन पर गलेगा। इसमें हमने देखा कि दो बिंदु हैं। अब जो ये जल का जमना है इसे हम कहते हैं हिमांक बिंदु। क्या कहते हैं? हिमांक बिंदु कहते हैं और न्यूनतम नियत बिंदु भी कहते हैं। और वहीं यदि मैं बात करूं इन बिंदु की जहां पर जल क्या हो रहा है, गल रहा है, इसे हम कहते हैं जल का क्वथन बिंदु यानी कि स्टीम पॉइंट, और इसे कहा जाता है उच्चतम नियत बिंदु। तो क्या इतनी बात समझ में आई? चलिए ठीक है, अब हम सीखेंगे कि किसी भी स्केल को दूसरे स्केल में कैसे बदलते हैं। यानी कि यदि मुझे ताप का फ़ारेनहाइट में मान दिया गया हो और कह दिया जाए कि इसे सेल्सियस में बदलो, तो मैं ये कैसे करूंगी? ऐसे ही यदि हमें कोई भी स्केल में वैल्यू दी जाए और किसी दूसरे में निकालनी हो तो हम वो कैसे निकालेंगे, आइए हम अब ये सीखते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात बताने जा रही हूँ कि किसी भी स्केल का, चाहे फ़ारेनहाइट हो, चाहे सेल्सियस हो, चाहे केल्विन हो, तो किसी भी स्केल का पाठ्यांक, ठीक है, माइनस न्यूनतम नियत बिंदु, न्यूनतम नियत बिंदु यानी कि ये हिमांक बिंदु है, इसे कहा जाएगा न्यूनतम नियत बिंदु, अपॉन उच्चतम नियत बिंदु यानी कि क्वथन बिंदु माइनस न्यूनतम नियत बिंदु यानी कि फिर से हिमांक बिंदु। ये हमेशा किसी भी स्केल के लिए यदि निकाला जाए तो ये एक नियतांक आता है। तो देखिए इसे कैसे करेंगे, देखिए मैं सब बताऊंगी, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। तो देखिए यहाँ पर हम कहते हैं किसी भी स्केल का पाठ्यांक, यानी कि यदि पहले बात करें फ़ारेनहाइट की, क्योंकि हमने पहले यहाँ पर फ़ारेनहाइट लिखा था, तो यहाँ पर आ जाएगा एफ माइनस फ़ारेनहाइट का जो न्यूनतम नियत बिंदु है वो कितना है, 32, तो यहाँ पर आ जाएगा 32 अपॉन इसका जो उच्चतम नियत बिंदु है, और ये देखिए इसका उच्चतम नियत बिंदु 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है, कितना है, तो यहाँ पर आ जाएगा 212 माइनस न्यूनतम नियत बिंदु जो कि है 32। अब ये नियतांक है और ये किसके बराबर आएगा, ऐसे ही यदि हम दूसरे स्केल की बात करें, चलिए अब सेल्सियस की बात करते हैं, तो यहाँ पर आएगा सी माइनस। तो अब हम बात करेंगे न्यूनतम नियत बिंदु किस स्केल का, सेल्सियस स्केल का, जो कि कितना है, जीरो। तो यहाँ पर आ जाएगा C माइनस जीरो अपॉन इसका जो उच्चतम नियत बिंदु है यानी कि 100 माइनस न्यूनतम नियत बिंदु यानी कि जीरो। ये किसके बराबर होगा? तो यहाँ पर अभी हमारे पास एक और स्केल है जो केल्विन था, जिसे हम के से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर आएगा के माइनस केल्विन का जो न्यूनतम नियत बिंदु है कितना है, 273.15 अपॉन इसका जो उच्चतम नियत बिंदु है वो 373.15 है, माइनस यहाँ पर आ जाएगा 273.15। अब जो इनकी जो भी वैल्यूज होंगी वो हमेशा क्या रहेगा, वो एक नियतांक रहेगा। ये तो मैंने ऊपर भी बता दिया था। अब देखिए हम इसे सॉल्व कैसे करते हैं। तो मान लीजिए कि आपको फ़ारेनहाइट का कोई भी टेम्परेचर दे दिया गया और कहा कि इसे क्या करिए, सेल्सियस में कन्वर्ट कीजिए। तो आप क्या करेंगे, आप जो ये दो इक्वेशन हैं इन्हें बराबर रखेंगे और यहाँ से आपको वैल्यू मिल जाएगी। इसी प्रकार से जो भी आपको दिया गया हो और जो भी निकालना हो उसके अनुसार आप इन तीनों में से कोई भी दो इक्वेशंस को एक बार में लेकर सॉल्व कर सकते हैं। अब ये करते करते मेरे दिमाग में एक प्रश्न आया है कि क्या ऐसा कोई वैल्यू एग्जिस्ट करता है जहां पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस सेम हो, सेम हो यानी दोनों की ही वैल्यू बराबर हो। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आ सकता है, ठीक है। तो कैसे करेंगे? अब क्योंकि हम कह रहे हैं कि दोनों ही वैल्यू सेम हो तो मान लेते हैं कि ये x है, यानी कि x माइनस क्या आ जाएगा। अब हम इन दोनों ही इक्वेशंस को कंसिडर करेंगे क्योंकि हमारा मतलब इन्हीं से है, तो x minus thirty two upon two hundred twelve minus thirty two is equal to यहाँ पर आ जाएगा x minus zero upon hundred minus zero, ठीक है। अब देखते हैं हमें सॉल्व करके क्या मिलता है। ये आ जाएगा x माइनस थर्टी टू अपॉन ये क्या आ जाएगा जीरो एट वन, यानी कि one eighty is equal to यहाँ पर आ जाएगा x बाय हंड्रेड। कितनी बात समझ में आई? यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल कर दिया और ये टू से कैंसिल होकर फाइव हो गया, यानी डिवाइड हो जाएगा और ये डिवाइड होकर नाइन हो गया। जब हम इसे आगे सॉल्व करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, हम इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा five x minus thirty two is equal to कितना, नाइन एक्स, ठीक है। अब ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा five x minus one sixty is equal to nine x और ये आ जाएगा minus one sixty is equal to क्या आएगा, फोर एक्स।
ठीक है, यहाँ पर मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, बस बेसिक सॉल्व ही कर रही हूँ। तो यहाँ से आप मुझे बता सकते हैं x की वैल्यू क्या आ गई। तो फोर से ये कैंसिल हो जाएगा या डिवाइड हो जाएगा फोर्टी टाइम्स और ये माइनस यहाँ है, यानी कि x की वैल्यू जब माइनस फोर्टी होगी तो उस टाइम पर जो फ़ारेनहाइट है उसमें और सेल्सियस में सेम वैल्यू होगी, यानी कि माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होता है माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस के।